हेलो फ्रेंड्स, तो मैं आज आप लोगों को बता दूं aabesh क्या होता है। तो aabesh, aabesh मौलिक कण का वह आंतरिक गुण है जो विद्युतीय तथा चुंबकीय प्रभाव को उत्पन्न करता है, aabesh कहलाता है। इसमें देखिए अथवा करके दिया है, किसी वस्तु को आवेशित कहा जाता है यदि उस वस्तु पर इलेक्ट्रॉन की कमी हो या अधिकता होती है। मतलब किसी वस्तु को आवेशित तभी कहा जाएगा जब उस वस्तु पर इलेक्ट्रॉन का या तो कमी होगा या अधिकता होगा। देखिए अगला अथवा करके क्या दिया है, किसी कण को आवेशित कहा जाता है यदि उस पर वैद्युत बल आरोपित होता है। मतलब कह रहा है किसी कण को आवेशित तभी कहा जाएगा यदि उ-, उस वस्तु पर विद्युत बल आरोपित होगा। ठीक है, विद्युत बल आरोपित होगा तभी उस कण को आवेशित कहा जाएगा। फिर देखिए अथवा करके दिया है aabesh का परिभाषा, इलेक्ट्रॉन का वह आंतरिक गुण जो उनके बीच लगने वाले वैद्युत बल को बढ़ा देता है, क्या कहलाता है? aabesh कहलाता है। इलेक्ट्रॉन में जो गुण रहता है वह आंतरिक गुण जो उनके बीच लगने वाले वैद्युत बल, उनके बीच जो बल लगता है उसको बढ़ा देता है, aabesh कहलाता है। aabesh ke prakar, टाइप्स ऑफ चार्ज। aabesh दो प्रकार के होते हैं। aabesh दो प्रकार के होते हैं, पहला पॉजिटिव चार्ज है, दूसरा निगेटिव चार्ज। धनावेश, पॉजिटिव चार्ज मतलब धनावेश, निगेटिव चार्ज ऋणावेश। ठीक है, तो धनावेश देखिए पॉजिटिव चार्ज किसे कहते हैं? धनावेश, किसी वस्तु को धनावेश कहा जाता है यदि उस वस्तु पर इलेक्ट्रॉन की कमी होती है। किसी वस्तु को धनावेश तभी कहा जाएगा जब उस पर इलेक्ट्रॉन की कमी होगा, तो उसको कहेंगे हम धनावेश। इस, इसी को देखिए, इस धनावेश का प्राचीन नाम विटीरियस था। धनावेश का जो पुराना नाम था वो विटीरियस था। ऋणावेश, निगेटिव चार्ज किसको कहेंगे? किसी वस्तु को ऋणावेश कहा जाता है यदि उस वस्तु पर इलेक्ट्रॉन की अधिकता होती है। मतलब किसी वस्तु को ऋणावेश तभी कहा जाएगा जब उस वस्तु पर इलेक्ट्रॉन की अधिकता होगी। तो इसका प्राचीन नाम है जो रिजीनियस है। इसका प्राचीन नाम क्या है? रिजीनियस है। इसका प्राचीन नाम रिजीनियस है। aabesh ka vargikaran, धनावेश तथा ऋणावेश बेंजामिन फ्रैंकलिन के रूप में। इसके लिए अगला वीडियो आप लोग को मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। इस वीडियो में aabesh के बारे में बता दिए हैं। Thank you.